डोमिनिका टेस्ट में वेस्टइंडीज पर भारत ने बनाई एक सौ बासठ रन की बढ़त। भारत ने दो विकेट खोकर बनाए तीन सौ बारह रन। रोहित यशस्वी के बीच दो सौ उनतीस रन की रिकॉर्ड ओपनिंग पार्टनरशिप हुई। भारतीय ओपनर्स के बीच विदेश में अब तक की ये सबसे बड़ी साझेदारी। यशस्वी जायसवाल डेब्यू मैच में शतक लगाने वाले तीसरे भारतीय ओपनर बने। कप्तान रोहित शर्मा ने भी बनाया शतक, एक सौ तीन रन बनाकर हुए आउट। वेस्टइंडीज के खिलाफ शुभमन गिल रहे फ्लॉप, छह रन बनाकर हुए आउट। रोहित शर्मा के टेस्ट करियर में पैंतीस सौ रन पूरे, इक्यावन मुकाबलों में हासिल की उपलब्धि। ICC ने स्लो ओवर रेट नियम में किया बड़ा बदलाव करने का ऐलान। खिलाड़ियों को जुर्माने की राशि के मामले में मिलेगी बड़ी राहत। महिलाओं को पुरुषों के समान प्राइज मनी देने का ICC ने किया ऐलान। बीसीसीआई के सचिव जय शाह ने जताई खुशी। ICC बोर्ड ने रेवेन्यू मॉडल जारी किया। रेवेन्यू का चालीस फीसदी हिस्सा लेगा बीसीसीआई। तीसरे टी ट्वेंटी मैच में बांग्लादेश की विमेंस टीम ने भारत को चार विकेट से हराया। भारतीय टीम ने दो एक से जीती सीरीज। आज होगा एशिया कप शेड्यूल का ऐलान। बीसीसीआई और पीसीबी के बीच हाइब्रिड मॉडल पर बनी सहमति। एशियन एथलेटिक्स चैंपियनशिप के दूसरे दिन भारत को तीन गोल्ड जीते। ज्योति याराजी ने विमेंस सौ मीटर हर्डल रेस में जीता गोल्ड। अजय कुमार सरोज ने पंद्रह सौ मीटर मेंस दौड़ इवेंट में जीता गोल्ड। अब्दुल्ला अबूबकर ने ट्रिपल जंप में सोने पर किया कब्जा। महिलाओं की चार सौ मीटर रेस में ऐश्वर्या मिश्रा ने ब्रॉन्ज मेडल जीता। डेकाथलॉन में तेजस्विन शंकर ने कांस्य पदक पर किया कब्जा। विंबलडन टेनिस सेमीफाइनल के मेंस डबल्स में रोहन बोपन्ना हारे, डच ब्रिटिश जोड़ी ने दी शिकस्त। लक्ष्य सेन ने यूएस ओपन का पहला मुकाबला जीता। दूसरे राउंड में चेक गणराज्य के शटलर से होगी भिड़ंत। भारत की पीवी सिंधु ने यूएस ओपन में अपना पहला मैच जीता। भारतीय मूल के अमेरिकी खिलाड़ी दीक्षा गुप्ता को दी शिकस्त। मेंस सिंगल्स में बीसी बी साई प्रणीत हारे। मेंस डबल्स में कृष्णा विष्णुवर्धन की जोड़ी भी यूएस ओपन से बाहर। दिल्ली में केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने एशियन चैंपियंस ट्रॉफी का किया अनावरण। कहा, भारत चौथी बार एशियन चैंपियंस ट्रॉफी जीतकर इतिहास रचेगा। मां के साथ अमरनाथ पहुंची साइना नेहवाल, बाबा भोलेनाथ के किए दर्शन।